रासधानी दिली से सटे गुरुगराम के हर सरू गाउं की रहने वाली एक महीला ने बुजुर्ग को अपने जाल में फसा लिया उसके बाद कैश और प्रपटी खुद के नाम करवा कर लगातार ब्लैक मेल करने लगी पुलिस ने 64 वर्षिय बुजुर्ग की शिकायत पर मामला दर्जकर ब्लैक मेल महीला को गिरफतार कर लिया है दरसल सरकारी विभाग के रिटायर बुजुर्ग की उनके भाई के ड्राइवर ने एक महीला से अप्रैल में मुलाकात करवाई थी उसने अपने बच्चों के एड्मिशन के लिए बुजुर्ग से केंदरी विध्याले में सिफारिश लगवाई जिसके बाद दोनों के बीच मुलाकात का सिलसिला शुरू हो गया आरोपो के मुताबिक एक दिन उसने बुजुर्ग को अपने फ्लैट पर बुलाया और कॉल्डरिंग पिलाई जिसके बाद उनको बेहोशी चा गई होश में आने के बाद बुजुर्ग बेसुध हालत में अपने घर पहुचा वही कुछ दिन बाद ही महीला ने बुजुर्ग को बताया कि बेहोशी के दोरान उसने उनके साथ अतरंग वीडियो बनाए थे जो उनके मुबाइल में मुजूद हैं बस यहीं से ब्लैक मेलिंग के सेक्टर बानवे में एक फ्लैट के कागज भी अपने कबजे में ले लिए दोनों में अब ये तैह हुआ था कि इसके बाद वह कभी भी ब्लैक मेल नहीं करेगी लेकिन कुछी दिन बाद उसने अपने एक साथी के साथ मिलकर दोबारा ब्लैक मेलिंग का खेल शुरू कर इस बार उसने टूलिप सोसाइटी में फ्लैट दिलाने की मांग की जिसके बाद बुजुर्ग ने गुरुगराम पूलिस से शिकायत की और महिला को गिरफतार करवाया